नमस्कार दोस्तों, Sadhna kitchen Bihari channel में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आ गया है rasgulla का रेसिपी। इस रसगुल्ले को बनाना बहुत इजी तरीका है और खाने में तो इतना लाजवाब है दोस्तों कि आप लोग इसको खाने के बाद यकीन नहीं मानेंगे कि ये घर पे बना हुआ rasgulla है। तो ऐसी ऐसी रेसिपी देखने के लिए दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल पे नए होंगे तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे रोज़ का नोटिफिकेशन आप लोग तक जाए और आप लोग हमारी वीडियो को आसानी से देख पाएँ। इसलिए हमें सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंस्टाग्राम Facebook page पे वीडियो देखते होंगे तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और तरह तरह के नई नई रेसिपी देखने के लिए दोस्तों आप लोग वीडियो पे बने रहिए और चैनल पे भी बने रहिएगा। देखिए इस तरीके से rasgulla अक्सर शादी ब्याहों में मिलता है खाने के लिए। तो ऐसी rasgulla की रेसिपी आप लोग घर पे बनाइए, जो त्योहारों पे भी काम आएगा बनाने के लिए, खाने के लिए। और ऐसे भी कोई मेहमान आए तो आप लोग इजी तरीका से एक लीटर दूध में इतना सारा rasgulla बन गया है दोस्तों। तो इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस रसगुल्ले को मैं कट लगा के भी दिखा रही हूँ। फर्स्ट में ही आप लोग देख लीजिए कि ये rasgulla कितना ज़्यादा परफेक्ट है। अगर आप लोग को पसंद आएगा तभी फुल वीडियो वॉच कीजिएगा और फुल फुल वीडियो को देखिएगा। और इस रसगुल्ले को बनाना इतना इजी रहेगा दोस्तों कि आप लोग वीडियो देखते ही ज़रूर बनाएंगे, मुझे पूरा भरोसा है, यकीन है। तो देखिए इसको मैं कट लगा के अभी दिखा रही हूँ। बीच से नहीं गांठ नहीं गुठली, एकदम जालीदार rasgulla मार्केट की तरह बना हुआ है दोस्तों। लेकिन स्वादिष्ट तो मार्केट से कई गुना ज़्यादा है और हेल्दी भी है, क्योंकि घर के सामानों से बना हुआ है और ताज़ा ताज़ा बना हुआ है दोस्तों। नहीं इसमें बेकार चाशनी है और नहीं मिल्क पाउडर है। ये पनीर से बना हुआ और दूध से बना हुआ rasgulla है। दूध से मैं पनीर बनाई हूँ और उसी से rasgulla बना है, तो हेल्दी बहुत ज़्यादा होगा। तो इस रसगुल रसगुल्ले को ट्राई कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का अंगूठा ज़रूर दबाइएगा और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मैं चलती हूँ अभी इसे बनाने। इसके लिए लेना है एक लीटर गाय का दूध। आप चाहें तो भैंस के दूध से भी बना सकते हैं दोस्तों, लेकिन मेरे यहाँ गाय का ही दूध आता है, इसलिए मैं गाय के दूध से बना रही हूँ। तो ये दूध है एक लीटर, एकदम इसका परफेक्ट माप है दोस्तों एक लीटर। तो इस दूध को पहले उबाल आने तक पकाना है और अगर आपका पनीर बढ़िया फटा तभी rasgulla बढ़िया बन पाएगा और पक पाएगा। तो देखिए दोस्तों दूध उबाल आ गया है। अब इसको हल्का सा भाप निकलने देना है, ज़्यादा भाप रहते हुए पनीर नहीं बनाइएगा।
पनीर बिल्कुल सॉफ्ट नरम होना चाहिए, इसके लिए दूध को पहले हल्का सा भाप निकाल लीजिएगा, तब इससे पनीर फाड़िएगा। एक मिनट के लिए साइड में, दो मिनट के लिए रख के मैं लाई हूँ। अब देखिए इसका भाप बिल्कुल नरम पड़ गया है दोस्तों। अब इसमें पनीर के पानी से मैं पनीर बनाऊंगी और इसी पनीर से rasgulla बनेगा। तो देखिए ये पनीर का पानी है तीन चार दिन पहले का। आप लोग पनीर फाड़ते हैं वो पानी कंटेनर में भर के रख सकते हैं दोस्तों, जो आपको पनीर फाड़ने में मदद करेगा और बिना विनेगर के फटेगा। विनेगर वाला थोड़ा हेल्दी नहीं होगा, तो इसलिए ये पनीर के पानी ही ज़्यादा कोशिश कीजिएगा कि रखिएगा। और पनीर के पानी से पनीर कैसे फाड़ें, तो देखिए कितना बढ़िया फट रहा है। पनीर के पानी से ही मैं पनीर बनाती हूँ, सब्जी का हो या rasgulla का हो या मिठाई का हो। तो देखिए इसका पनीर बढ़िया सा बिखरने लगा है। हल्के हाथों से धीरे धीरे चलाना होगा, ज़्यादा नहीं, और रुक रुक के थोड़ा थोड़ा पनीर के पानी डालना होगा जब तक फटे नहीं। देखिए दोस्तों पनीर अब फट गया है, इसका पानी भी क्लियर पीला बनने लगा है। देखिए येलो कलर का पानी इसका हो गया और पनीर बिल्कुल दही की तरह लचीला है। तो सेम इसी तरह से पनीर होना चाहिए, तभी आपका rasgulla सीधे halvai jaisa बनेगा। तो देखिए इस तरह से पनीर जब हो जाएगा ना, तो पानी, पनीर के पानी डालना बंद कर दीजिएगा और इसे एक से दो मिनट के लिए साइड में छोड़ देना है, जिससे पनीर बढ़िया सा परफेक्ट हो जाए। दो मिनट हो गया है दोस्तों। अब एक बर्तन लेना है, उसमें ऊपर से कॉटन कपड़ा लगाना है और पनीर को बढ़िया से छान लेना है। देखिए कितना ज़्यादा दही की तरह लचीला पनीर बना हुआ है, एकदम सॉफ्ट। तो इसी तरीका से पनीर बनाइएगा और इसी तरीका से फाड़िएगा। अगर पनीर के पानी आप लोग नहीं रखते होंगे तो ये पानी को कंटेनर में भर के रखिएगा, जो पनीर बनाने में आपको काम आएगा। और अभी अगर नहीं होगा तो नींबू के रस में एक चौ मतलब एक चौथाई हिस्सा नींबू का रस और उससे चार हिस्सा ज़्यादा पानी मिला करके पनीर फाड़ सकते हैं। अभी पनीर को नॉर्मल पानी से धुलाई ज़रूर कीजिएगा, जिससे एकदम साफ हो जाए, क्लियर हो जाए, कोई खट्टापन इसमें न रहे। पानी से धुलाई करके और तब इसे टांग देना है एक घंटा डेढ़ घंटा के लिए आराम से, जिससे पानी इसका निकल जाए। और हाँ, एक बात और ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि पनीर के जब छानने लगिएगा तो कॉटन के कपड़ा भिंगा करके और तभी पनीर छानिएगा, जिससे पनीर चिपके नहीं कपड़ा में। तो कॉटन के कपड़ा ज़रूर भिंगाइएगा पानी से तभी। देखिए दोस्तों, दो घंटा बाद मैं इस पनीर को लाई हूँ।
बिल्कुल इसका पानी क्लियर हो गया है। अब इसमें पानी बिल्कुल नहीं है, बढ़िया पनीर परफेक्ट हो गया है rasgulla बनाने के लायक। तो अब इसको बढ़िया से मसलना होगा और इसमें क्या-क्या सामान पड़ेगा, क्या-क्या Ingredients पड़ेगा, वीडियो पे बने रहिए और एक-एक तरीका को ध्यान दीजिएगा, एक-एक तरीका को फॉलो कीजिएगा। अब इस पनीर को पहले तोड़ लेना है और इसे बढ़िया से हथेली के मदद से मसलना है। इतना तक इसे मिक्स करना है दोस्तों कि जब तक स्मूथ ना हो जाए एकदम, तब तक। आपको जितना टाइम लग जाए इसे स्मूथ करने में, ये आपका मर्जी, लेकिन इसे बिल्कुल स्मूथ बनाना है। वीडियो पे बने रहिए किस तरीका से ये पनीर बनेगा और कैसे सूजी पड़ेगा इसमें और कैसे rasgulla बनेगा, तो सारा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। वीडियो पे ज़रूर बने रहिएगा, वीडियो को बीच में स्किप मत कीजिएगा। देखिए दोस्तों, इसको मथते मथते बढ़िया सा स्मूथ हो गया मक्खन की तरह। अब इसमें डालना है कॉर्न फ्लोर दो स्पून। खाने वाला थोड़ा बड़ा साइज का स्पून है और उसी स्पून से एक स्पून सूजी। पनीर था 200 ग्राम, ध्यान दीजिए पनीर का वज़न 200 ग्राम था। एक लीटर गाय के दूध से पनीर था, तो गाय के दूध में कम पनीर ठहरता है, भैंस से अगर बनाइएगा तो 250 ग्राम आ ही जाएगा। तो 200 ग्राम पनीर में खाने वाला थोड़ा बड़ा साइज का स्पून से दो स्पून कॉर्न फ्लोर, एक स्पून सूजी। अब इसको मिक्स करके और पहले <clears throat> इसे थिक करने के लिए रखना है, जिससे बढ़िया सेट हो जाए। देखिए दोस्तों, अब नहीं हाथ में चिपक रहा है नहीं परात में। तो इसी तरह से इसका डो होना चाहिए। इसमें बिल्कुल एकदम सही सही सा पॉइंट जा रहा है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अब डालना है छोटा स्पून से एक स्पून घी। गाय के दूध में फैट कम होता है दोस्तों, इसलिए घी डालना होगा, जिससे rasgulla का आकार डबल बने और बड़ा बड़ा साइज का rasgulla बने, एकदम खिला खिला अंदर से जालीदार बने, इसलिए घी डालिएगा। अगर गाय के दूध से बनाएंगे तो जिस दूध में फैट कम होता है ना, उसके लिए एक घी बढ़िया सा परफेक्ट बढ़िया बनाएगा जाली, इसलिए। अब डालना है एक पिंच से भी कम मीठा सोडा, बिल्कुल थोड़ा सा, और दो पिंच के अंदाज बेकिंग पाउडर, मतलब बेकिंग पाउडर जितना है उससे एक चौथाई हिस्सा मीठा सोडा। मीठा सोडा बिल्कुल कम लेना है, ज़्यादा नहीं, नहीं तो कढ़ाई में rasgulla बिखरने लगेगा। तो मीठा सोडा बिल्कुल कम लीजिएगा और बेकिंग पाउडर उससे तीन हिस्सा ज़्यादा।
अब इसे बढ़िया से मिक्स कर लेना है उतना तक कि सारा में बढ़िया सा मिक्स हो जाए, घी और बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर सब मिक्स हो जाए। तो अब इसको ढक के छोड़ दीजिए, ठीक होने के लिए बढ़िया से फूल जाए। तब तक के लिए चाशनी के तरफ चलिए। अब लेना है एक पतीला जिसका पेंदी रहे चौड़ा और थोड़ा चौड़ा रहे पतीला, ज़्यादा छोटा साइज का ना लीजिएगा, जिसमें बढ़िया से पके rasgulla. अब एक बाउल यानी कटोरी लेना है चीनी, जिसका माप है 300 ग्राम। तो 300 ग्राम चीनी और उसी कटो बाउल से लेना है दो बाउल पानी। जिस कटोरी या कप के माप बनाइएगा चीनी के लिए, एक कटोरी या कप चीनी लीजिएगा तो दो कप पानी लीजिएगा। पानी और चीनी का माप एक ही कटोरी से कीजिएगा या कप से। अब इसको उबाल आने तक पकाना है। ज़्यादा चिपचिपी चाशनी नहीं बनाना है दोस्तों, जब तक चीनी घुल जाए तब तक पकाना होगा। और चीनी जब बढ़िया से घुल जाएगा उसके बाद एक मिनट दो मिनट और पका लेना है। तो पकने देना है इसे आराम से दो मिनट। तब तक के लिए rasgulla का प्रोसेस कर लेना है। rasgulla वाला डो भी बढ़िया ठीक हो गया है। अब इसमें येलो कलर अगर बनाना है तो येलो फूड कलर डालना है। ये फ्लिपकार्ट से मैं मंगवाई हूँ, अगर आपको चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं इसका लिंक आप लोग को शेयर करूँगी। तो अगर सफ़ेद वाइट कलर का बनाना होगा तो फूड कलर नहीं डालिएगा, फिर भी बढ़िया बनेगा rasgulla बिना फूड कलर के भी, उजला उजला बनेगा दोस्तों। तो ये आपका मर्जी, फूड कलर अगर नहीं है तो नहीं भी डालिए, सफ़ेद rasgulla बना लीजिए। तो इनको पहले बढ़िया से मिक्स कर लेना है और मिक्स कर लेने के बाद में इसे फिर बाउल तैयार करना है। जितना छोटा या बड़ा आपको rasgulla तैयार करना हो उस हिसाब से आप अपना मर्जी से इसका साइज बनाइए। देखिए बढ़िया सा हो गया है तैयार। अब इस तरीके से इसका कटिंग पहले कर लेना है जिसे एक बराबर rasgulla बने। देखिए एक बराबर rasgulla बनाने का आइडिया मैं बता रही हूँ और देखिएगा लास्ट वाला प्रोसेस कि एकदम सारा rasgulla का साइज एक ही बनेगा दोस्तों। देखिए अभी पता लग गया कि rasgulla का साइज एक ही तरह का होगा। अब इसे गोल गोल इस तरह से राउंड राउंड घुमा करके इतना बढ़िया इसका साइज बनाना है कि जिसमें क्रैक्स बिल्कुल ना रहे, एकदम चिकना चिकना सा बाउल तैयार होए। तो इसी तरीके से सारा rasgulla पहले तैयार कर लेना है, उसके बाद पकाना होगा।
इतना ध्यान दीजिएगा कि बिना क्रैक्स के इसे तैयार कीजिएगा, बिना फटे हुए रहे, चिकना चिकना इस तरीके से। तो देखिए दोस्तों, अभी से इसका कलर कितना बढ़िया लग रहा है सारा rasgulla को तैयार कर लेने के बाद में। चलिएगा अगला प्रोसेस पकाने वाला, जो ज़्यादा खास है, ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो आपको टाइम टेबल सब उसमें पता रहेगा कि कितना देर तक ये पकेगा। तो देखिए सारा हो गया तैयार। चलिए अब अगला प्रोसेस के लिए दोस्तों, चाशनी बढ़िया सा पक के दो मिनट और हो गया। अब इसमें डाल देना है इलायची, दो से तीन कूट करके। इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, नहीं तो केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। इसमें आप अपना मर्जी से फ्लेवर डालिए। अब एक rasgulla डाल के ढक्कन बंद करके और चेक कर लेना है थोड़ा एक मिनट के लिए। अगर एक मिनट ये rasgulla पक गया और बिखरा नहीं तो समझिए कि बढ़िया सा है, परफेक्ट है, तब सारा डालना होगा। तो देखिए दोस्तों, एक मिनट पक गया है, अब नहीं फटा है, नहीं बिखरा है। अब इसमें सारा डाल देना है rasgulla और फ्लेम को हाई ही रखिएगा बिल्कुल। चाशनी से लेकर rasgulla पकने तक का प्रोसेस हाई फ्लेम पर ही होगा। लो मीडियम बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो rasgulla बिखर जाएगा दोस्तों। इसे हाई फ्लेम पर ही पकाना होगा। देखिए इसको मैं पाँच मिनट बाद दिखा रही हूँ। पाँच मिनट पक गया है तब का इसका लुक देखिए। अभी पाँच मिनट में ही इतना बढ़िया लग रहा है, लेकिन लास्ट का प्रोसेस भी देखते जाइए दोस्तों कितना बढ़िया बनेगा और कितना कुल टोटल इसका टाइम लगेगा। इसे थोड़ा करछी के मदद से उलट पलट कर देना है, जिसे ऊपर नीचे उलट पलट हो जाए, दोनों तरफ से rasgulla बढ़िया पके इसलिए। और इस चाशनी में झाग बने रहना चाहिए। इसमें हलवाई लोग डालते हैं रिट्ठा, लेकिन रिट्ठा मैं नहीं डाल रही हूँ, मैं घरेलू नुस्खा बता रही हूँ दोस्तों कि इसमें कुछ मत डालिए, सीधे हाई फ्लेम रखिए चूल्हा को और ढक्कन कवर करके बंद करके पकाइए, जिससे इसका झाग मिटे नहीं और rasgulla को बढ़िया से पकाए। तो देखिए झाग ऊपर ऊपर रहते रहते पकना है। अब पाँच मिनट के बाद फिर मैं ढकी थी तो तीन चार मिनट और हो गया है। चाशनी हल्का गाढ़ा हुआ है, तब इसे पानी इस तरीके से डालना है। करछी में मतलब ले करके डब्बू में धीरे धीरे ऐसे गरम कर कर के पानी गिराना है। तो इस तरीके को फॉलो कीजिएगा। अगर चाशनी गाढ़ा हो जाए तो गाढ़ा चाशनी में नहीं पकने दीजिएगा, इसे बीच में थोड़ा पानी इस तरीके से डालिएगा और तुरंत का तुरंत फिर ढक्कन कवर करके पकाइएगा और इसमें झाग बिल्कुल मिटने ना दीजिएगा।
पानी इसमें तीन करछी और पड़ गया है दोस्तों, जिससे अभी इसको पकने में 10 से 15 मिनट टाइम लगेगा। कुल टोटल टाइम इसका 20 से 25 मिनट हाई फ्लेम पर लगता है। फिर लास्ट में किस तरह से इसका लुक होगा और कैसा डिजाइन लगेगा उसके हिसाब से फिर एक दो मिनट और पकाना होगा। तो इसे अभी पकाना है। देखिए पक रहा है अभी बढ़िया से। इस रसगुल्ले का पकने वाला प्रोसेस बिल्कुल ध्यान दीजिएगा और टाइम देकर बनाइएगा दोस्तों, नहीं तो बीच से गुठली रहेगा और बीच से कच्चा रहने पर जाली नहीं बनेगा। अगर इसका टाइम टेबल सही आप लोग फॉलो किए और सही टाइम टेबल दे करके इसे पकाएं तो rasgulla आपका हलवाई से भी ज़्यादा खास बनने वाला है दोस्तों। देखिए अब चाशनी में थोड़ा-थोड़ा rasgulla डूबने लगा है। तो थोड़ा-थोड़ा डूबने लगेगा और बढ़िया जब डूब जाएगा rasgulla तब चूल्हा बंद कर देना है। अभी एक मिनट के लिए और पका लेना है इसे। देखिए अब चाशनी गाढ़ा हो गया तो कोई दिक्कत नहीं। एक मिनट के लिए और पकाने के लिए थोड़ा सा इसमें गरम करके पानी और मैं डाल रही हूँ, अलग चूल्हा वाला आंच पर गरम करी हूँ, तब इसमें डाल रही हूँ गरम पानी, ठंडा नहीं। एक वैसे तरीका मैं बताई और एक ऐसे। अगर दोनों में कोई तरीका पानी डालने वाला आपको अच्छा लगे वही फॉलो कीजिए, वही ध्यान देकर बनाइए। तो चूल्हा पे गरम करके मैं पानी थोड़ा सा और डाली हूँ। तो देखिए झाग भी नहीं मिटा, उबाल भी नहीं मिटा है। एक मिनट और इसे पकने देना है। एक मिनट जब पक जाएगा ना तब इसका लुक खास हो जाएगा। और इसका पकने का सही तरीका और मतलब सही डिजाइन देखिएगा कि किस तरह से होना चाहिए, तब आपको अंदाज मिल जाएगा दोस्तों कि rasgulla पकने के बाद इस तरह से होता है। अब ये rasgulla पक गया है, चाशनी में पूरी तरह से डूबने लगा है, मतलब 100% में 90% rasgulla डूब गया है चाशनी में। अब चूल्हा बंद कर देना है और बंद करके इसे उतार लेना है। देखिए इसका लुक कितना बढ़िया लग रहा है दोस्तों, और एकदम से सॉफ्ट बड़ा बड़ा साइज का rasgulla बन गया है। छोटा छोटा डिजाइन में गढ़ी थी लेकिन इतना बड़ा rasgulla हुआ है। अब इसे छोड़ देना है ठंडा होने के लिए 10 से 12 मिनट। 10-12 मिनट में आराम से ठंडा हो जाएगा।
अगर आपको तुरंत नहीं खाना है तो आप छोड़ दीजिए, दो चार घंटा फ्रिज में भी रख दीजिए। देखिए दो घंटा बाद मैं वीडियो कंप्लीट कर रही हूँ दोस्तों। अब इसे मैं निकाल के दिखा रही हूँ, देखिएगा कितना खास लग रहा है। इसमें तो इतना चाशनी एब्जॉर्ब किया है कि इसमें एकदम शाइनिंग कितना खास लग रहा है दोस्तों, अंदर तक चाशनी झलक रहा है कांच की तरह। आप देख ही रहे हैं rasgulla कितना खास लग रहा है देखने से, लेकिन एक बार बनाइए और इस तरीके से खाइए बना करके। गेस्ट आए, मेहमान आए, कोई भी आए, आप इस तरीके से rasgulla घर पे बना करके कम दूध में, कम Ingredients में और बिना कोई केमिकल के आप घर पे बना कर रख सकते हैं दोस्तों। ऐसे भी आप लोग को अगर मीठा खाना पसंद है तो इस तरीके से rasgulla घर पे बना बना करके खाइए। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो पसंद आने पर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे हमें भी खुशी मिले दोस्तों। वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, तो थोड़ा सा खुशी देने के लिए आप लोग एक कमेंट तो कर ही सकते हैं। अब इस पर थोड़ा सा केसर के धग्गा मैं लगा रही हूँ। केसर नहीं होगा आप लोग के पास तो भी चलेगा, मैं थोड़ा वीडियो बढ़िया बनने के लिए केसर लगा रही हूँ इस पर। तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है। इंस्टाग्राम Facebook page पर भी ये वीडियो जाएगा दोस्तों। आप लोग इंस्टाग्राम Facebook page, page चलाते हैं तो फॉलो कीजिएगा और वहाँ जा कर के भी रेसिपी आप लोग देख सकते हैं। लेकिन मेरा यूट्यूब चैनल से अगर वीडियो देखते होंगे तो यूट्यूब चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। नई नई रेसिपी देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर मिलेंगे नई नई रेसिपी के साथ अगले दिन दोस्तों। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए और मैं अपना रखूँगी। Bye bye.